इस क्वेश्चन में हमें इन दोनों को Multiply करके इसको मिक्स फ्रैक्शन में एक्सप्रेस करना है। अब देखो यहाँ है three into five one by five. अब फाइव वन बाई फाइव को हम लिख सकते हैं five plus one by five. Mix fraction को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा three into five plus one by five. अब यहाँ फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव बाई वन। तो देखो दो फ्रैक्शन है, अब इनको ऐड करने के लिए इनका डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, तभी दोनों को ऐड कर सकते हैं। अब इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम करेंगे क्रॉस Multiply, तो हमें मिल जाएगा five into five plus one into one by one into five. तो ये आ जाएगा थ्री इंटू फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव प्लस वन वन ज़ा वन बाई फाइव। तो ये हो जाएगा three into twenty six by five. अब इन दोनों को Multiply करेंगे तो हमें मिलेगा three into twenty six by five. अब ट्वेंटी सिक्स इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा six plus one seven, seventy eight by five. तो यहाँ से हमें मिल गया सेवेंटी एट बाई फाइव। अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा है तो इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम 78 को 5 से डिवाइड करेंगे तो ये हो गया फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ आ गया थ्री। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में लिखने के लिए ये होता है नंबर, ये होता है न्यूमरेटर और ये हो जाता है डिनोमिनेटर। तो यहाँ से 78 बाई फाइव हमें मिल जाएगा फिफ्टीन थ्री बाई फाइव। तो इसका आंसर हमें मिल गया फिफ्टीन थ्री बाई फाइव। तो इसका आंसर हो गया फिफ्टीन थ्री बाई फाइव।